Hello everyone, welcome to study time with new informative video. UPPSC का पीसीएस 2020 प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम कल 11 अक्टूबर को संपन्न हो गया है। यहाँ पर हम देखने वाले हैं कि जो कल पीसीएस का एग्ज़ाम हुआ था, इसमें जो 150 क्वेश्चन आए थे उसमें से किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं और इनमें किस तरह के सवाल पूछे गए हैं। और यहाँ पर हमें ध्यान भी देना है कि आगे जो एग्ज़ाम होने वाले हैं यूपीपीएससी के, तो उनमें आयोग पैटर्न में क्या बदलाव कर रहा है और हमें अपनी रणनीति किस प्रकार बनानी है। तो यूपीपीएससी ने पिछले साल जो एग्ज़ाम पैटर्न रखा था उसको और इम्प्रूव करते हुए यूपीएससी की तरफ बढ़ रहा है, ये हम सभी अच्छी तरह से जानते हैं। इसमें फैक्चुअल क्वेश्चन तो थे ही, जैसा कि यूपीपीएससी पूछता है, लेकिन कुछ ऐसे क्वेश्चन थे आईएएस लेवल के, जिन्हें बोल सकें कि जिनमें आपको दिमाग लगाना पड़ता है, सोचना पड़ता है, फैक्ट नहीं रहते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसमें सबसे ज़्यादा जो टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं वो था करंट अफेयर्स। यहाँ पर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट लगभग 40 क्वेश्चन पूछे गए हैं, डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली, जो यूपी से रिलेटेड थे। उन्हें अब आप यूपी स्पेशल बोल दें या फिर करंट अफेयर्स में लें, लेकिन वो घटनाएँ करंट की थीं तो इसको हमने करंट अफेयर्स में ही रखा है। और ऐसे क्वेश्चन 40 थे, उनतालीस चालीस क्वेश्चन थे जो कि करंट अफेयर्स से पूछे थे। और एक बहुत ही अच्छा नंबर है अगर आप करंट अफेयर्स में अपनी पकड़ बना के रखे हैं। अगला जो है जियोग्राफी, इससे भी अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे गए हैं। 24 क्वेश्चन जियोग्राफी से पूछे गए हैं, जिसमें 11 क्वेश्चन वर्ल्ड जियोग्राफी से पूछे गए हैं। वर्ल्ड जियोग्राफी से बारह सॉरी ग्यारह क्वेश्चन और बाकी इंडियन जियोग्राफी से पूछे गए हैं। तीसरा है हिस्ट्री। हिस्ट्री में 22 क्वेश्चन पूछे गए हैं, तीनों जो हिस्ट्री हैं मॉडर्न, एंशिएंट, इन सभी को मिला के। लेकिन जो यहाँ पर देखने वाली बात है, सोचने वाली बात है कि मॉडर्न हिस्ट्री से सिर्फ 2 या 3 क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो यहाँ पर यूपीपीएससी थोड़ा सा खेल गया है, क्योंकि अक्सर बच्चे सोचते हैं कि मॉडर्न हिस्ट्री से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, और आते भी हैं। हर एग्ज़ाम में मॉडर्न हिस्ट्री के ज़्यादा क्वेश्चन रहते हैं, एंशिएंट के 2-3 क्वेश्चन रहते हैं। लेकिन इस बार यूपीपीएससी ने खेल कर दिया है, उल्टा कर दिया है, 2-3 क्वेश्चन ही मॉडर्न हिस्ट्री से पूछे हैं। तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान देना होगा हमें अपनी रणनीति पर कि क्या करना है। ये नहीं कि ये पूछता है तो बस वही पढ़ें, सिलेक्टिव पढ़ें। हमें सभी सब्जेक्ट में हर टॉपिक पर अपनी पकड़ बना कर रखनी होगी। आगे देखिए, पॉलिटी में 21 क्वेश्चन पूछे गए हैं, जिनका लेवल काफ़ी अच्छा था, ठीक ठाक था।
आगे साइंस में पंद्रह क्वेश्चन पूछे गए हैं और जिनका लेवल भी ठीक ठाक था। इन्वायरमेंट में तेरह क्वेश्चन पूछे गए हैं। यहाँ पर हमने जियोग्राफी से इन्वायरमेंट को अलग कर दिया है। दो तीन क्वेश्चन ऐसे हैं, चाहे उन्हें आप जियोग्राफी में ले लें या इन्वायरमेंट में ले लें। अगला जो है आगे इकोनॉमी है, इकोनॉमी से दस क्वेश्चन पूछे गए हैं। और अब बात आती है यूपी स्पेशल की। तो इस बार काफ़ी कोचिंग संस्थान और काफ़ी जो परीक्षाओं के महारथी माने जाते हैं, उन सभी ने बताया था कि इस बार यूपी स्पेशल पढ़ लीजिए, बहुत ज़्यादा पूछा जाएगा, क्योंकि पिछले साल नहीं पूछा गया था। तो आयोग पर काफ़ी आरोप भी लगे थे कि यूपी का पेपर है और यूपी स्पेशल नहीं पूछा जा रहा है। तो बात भी सही है, पूछा जाना चाहिए। और अभी देख रहे थे आप, कुछ दिन पहले बवाल भी हुआ था कि बाहरी बच्चे आके इसमें सिलेक्शन ले जाते हैं और यूपी के बच्चों को वो वेटेज नहीं मिल पाता है। तो यूपी स्पेशल ज़रूर पूछा जाना चाहिए और पूछा जाना चाहिए था, लेकिन यूपीपीएससी ने एक बार फिर अपनी तानाशाही दिखाई और यूपी स्पेशल के मात्र तीन क्वेश्चन जो डायरेक्टली थे, तीन चार क्वेश्चन ऐसे थे जो करंट अफेयर से संबंधित थे, तो हम उन्हें यूपी स्पेशल नहीं बोलेंगे क्योंकि वो करंट की घटनाएं थी। और अगला है एग्रीकल्चर, तो एग्रीकल्चर से सिर्फ एक क्वेश्चन पूछा गया है। और जनगणना, जनगणना से सिर्फ एक क्वेश्चन पूछा गया है। जो इन एग्ज़ाम के महारथी हैं उनका जो पढ़ने का तरीका रहता है वो ये रहता है कि करंट अफेयर्स, जियोग्राफी, पॉलिटी और जनगणना और यूपी स्पेशल, ये तीन चार टॉपिक अच्छे से पढ़ लेते हैं, जिसमें 100 से 120 क्वेश्चन बन जाते हैं और वो सिलेक्ट होने के लिए एक सफिशिएंट है। लेकिन यहाँ पर अगर आप ऐसा करेंगे तो आप फेल हो सकते हैं, क्योंकि यूपीपीएससी लगातार बदलाव कर रहा है और पता नहीं किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछ लें। जैसा कि आपने देखा, इस बार करंट अफेयर से 40 के लगभग क्वेश्चन पूछ लिए हैं, मॉडर्न हिस्ट्री से दो तीन क्वेश्चन ही पूछे हैं। और अगर आपने मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ी होती कि चलिए इसी से क्वेश्चन 15 के लगभग आ जाएंगे, तो आपका जो अंदाज़ा था वो गलत हो जाता। और यहाँ पर जो करंट अफेयर्स था उसमें भी स्पोर्ट्स से क्वेश्चन नहीं पूछे गए हैं, जो कि अक्सर दो तीन क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। पिछले बार भी पूछे गए थे, उसके पिछले में भी पूछे गए थे, हर एग्जाम में आते हैं। योजनाएं काफ़ी ज़्यादा पूछी गई थी, 2018 की, 2019 की और 2020 की तो पूछी गई थी। जुलाई और अगस्त का करंट अफेयर्स अच्छा खासा पूछा गया था, 20 से 25 क्वेश्चन जुलाई अगस्त करंट अफेयर्स का था। और लॉकडाउन के टाइम का भी लॉकडाउन से संबंधित 4-5 क्वेश्चन थे और 10-15 क्वेश्चन 2018 का करंट अफेयर्स था, मतलब पिछले दो साल का। 2019 से 2-3 क्वेश्चन ही रहे हैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, तो 2019 से उतना ज़्यादा नहीं पूछा जितना जुलाई अगस्त और 2018 का करंट अफेयर्स पूछा है। तो यही सारे टॉपिक थे जिनसे पूछा गया है एग्ज़ाम में कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आए हैं, वो यहाँ पर हमने आपको अलग-अलग करके बता दिया है। और इन सभी में 10-11 क्वेश्चन ऐसे हैं जिनमें कन्फ्यूज़न है कि इनका आंसर क्या हो सकता है। तो जब ऑफिशियल आंसर की आएगी तभी पता चल पाएगा कि उनका आंसर क्या था। तो ये सारे टॉपिक हैं, आप देख सकते हैं कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं और आप इसका एनालिसिस करें, पेपर देखें और अपनी पढ़ाई को और धार दें और ये सिलेक्ट करके ना पढ़ें कि इस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, इस टॉपिक से कम, क्योंकि पेपर में कभी भी ये नहीं पता चलता है कि अब क्या पूछ लिया जाएगा। हो सकता है जनगणना के इस बार 15 से 20 क्वेश्चन पूछ लेते और आप नहीं पढ़े होते, या फिर आपने पढ़ा था और इस बार सिर्फ एक क्वेश्चन आया। तो आपको सिलेक्टिव होके नहीं पढ़ना है, आपको डीपली जाके पढ़ाई करनी है, क्योंकि कंपटीशन लगातार बढ़ता चला जा रहा है। सो थैंक यू, यही थी इन्फॉर्मेशन। और अगर आपका अभी कोई कन्फ्यूज़न है, क्वेश्चन है, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर इसी तरह की और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप लगातार पाते रहना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू, मिलते हैं नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ।